तो दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है कि अभी नौरात्रे आ रहे है driving में जेनरली जादातर लोग वरत करते हैं तो वरत की बहुत सारी recipes होती है जो लोग बनाते हैं, वरत की थाली होती है बोनाते हैं और अस्टमी, नौमी और सप्तमी यह तीन दिन स्पेशल प्रसाद बनता है तो उसकी रेसिपी भी मैं आगे आप आने वाले टाइम पे जरूर सेर करूंगे लेकिन आज हम लोग बनाने वाले हैं व्रत का कबाब तो हाँ दोस्तों यह व्रत का दही कबाब है जो कि आपको जब भी मन करें तो आप इसे व्रत के टाइम पे बना के खा सकते हैं इसमें जो भी इंग्रीडेंट यूज होते हैं वही सारे इंग्रीडेंट यहां पे इस्तमाल होंगे इसलिए आपको कोई प्रॉब्लम नहीं तो आज मैं बनाने जा रही हूं एक बहुत ही सिंपल सी रेसिपी व्रत के लिए जो है दही का कबाब तो इसके लिए मैंने तीन घंटे पहले ही दही को एक कप दही को मैंने हंकट बनाने के लिए उससे रख दिया था एक स्ट्रेइनर पे अब यह देखे बिलकुल अच्छ बन चुका है त्यार हो चुका है यह मैंने मीठी दही ली है इसलिए मुझे यहाँ पर पनीर या फिर आलू डालने के जुरत नहीं पड़ रही है लेकिन अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं पनीर को ग्रेट करके या फिर थोड़ा सा अधरक ग्रेट करके और आलू को भी ग टू का आटा या फिर जो चेस्टनट फ्लोर होता है यानि कि सिंघाडे का आटा वो डाल सकते हैं फिर उसके बाद ब्लैक पिपर और साथी में रोस्टेट धनिया का पाउडर है जीरा पाउडर है और सबको अच्छे से डालके और थोड़ा सा रॉक सल्ट डालके हम लोग उसे मिक्स कर लेंगे और अब ईससे हाथों के मदद से हमें बिलुगल छोटे साइस का इससे बनाना है और उसमें जो हम लोग फिलिंग जो हमने कुछ ड्रैफ्रूट्स रखे तो उससे हम लोग खृस्त कर लेंगे और वह जैसी हमारा पृपियर होग़ा वैसी हम लोग इस से डालते जाएंगे इससे आपको कहीं सेक्योर करके नहीं रखना है क्योंकि यह बहुत ज्यादा सॉफ्ट होता है अगर इससे हम लोग केर से नहीं बनाएंगे तो यह बिल्कुल आसानी से तूट जाएगा लेकिन अगर आप इसमें आलू या फिर बाकी के या फिर पनीर या व्रत में घी का ही इस्तमाल होता है तो दोस्तों सर्फ कीजे इससे किसी चटनी या डीप्स के साथ थैंक्यू दोस्तों